हलो दोस्तों मेरे विशनी आप सभी का फिर सब्साइब करता हूं अपने यूट्यूब चैनल गुपर दोस्तों वीडियो में बात करें टी एच डी सी इंडिया लिमिटिट की जीनों ने एक नोटिविशन जारी किया है जिसमें सो अप्रेंटिस के पदो पर भरती होनी है तो इसमें क्या आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कौन से डेट है जिसमें आप लाई कर सकते हैं और क्या सेलेक्शन प्रोसर से पूरी जान करें हम आपको वीडियो के मादम से देने जा रहे हैं तो आप इस वीडियो को अंतक देखिए और आगे बढ़ने से पहले मैं कि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बैल आइकन को दोवाना नहीं भूलें क्योंकि दोस्तों इसमें जितनी भी गौर्मेंट चॉब एडमिट का रिजल्ट और सलेबर जारी होते हैं हम आपको वीडियो के मादम से स्टेब बाइ लाज़ डेट है दोस्तों आविजनों को गिरने के लिए वह 9 October 2018 इसका जो नेम ऑफ और टीएच्टी सी इंडिया लिमीटीड है और इसमें जो टोटल पोस्ट है वह सो रहेगी दोस्तों और एडिटिजमेंट जो जो है अपरेंटिस प्रसीशों की इसमें पोस्ट हैं सेले बेस पे आपका जो सेलेक्शन प्रसेस रहीगा अफिसल वैबसाइट यहां पर दी हुए है तो आप इनफोर्मिशन ले सकते हैं इनका जो पोस्टल एड्रस है वह यहां पर दिया हुआ है तो इस पोस्टल एड्रस पे आपको अपना जो आवे देना होगा दोस्तों बात कर पंदरा पोस्ट है फीटर की अठारा तो इससे भी यहां पर पोस्ट और उनकी जो टोटल वेकेंसी है वह दी हुए है तो यहां से जिस भी आपको अविजन करना है वह यहां से आप चेक कर सकते हैं बात करते हैं डोकुमेंट्स जो आपके पास होने चाहिए वह क्रेक्टर फिजिकल हैं तो साथ में अपको अधार और यह सब आपके पास डोकुमेंट्स होने चाहिए उपके होनी चाहिए और साथ में आई-टी-आई-डी लिवाट ट्रेड फ्रों के लेकिनाइज बोर्ड से उसके बास जो एक का व's में ऑवीज रही तीन सालका रिलेक्श का स्ट के लिए पांच साल का और पीड़ुडी केंडिडेट जो होंगे उनने दस साल का रिलेक्स्टेशन दी जाएगा इसमें 40 परसेंट और नोटिविकेशन में नहीं आए तो अपना यह जो नोटिविकेशन है और नीचे आपको इसका जो अप्लीकेशन फोर में वह दिया हुआ है तो इस application form को आपको यहां से fill करने ना है, जिस भी trade के लिए आपको apply करना है, वो trade यहां पर लिखनी है, और अपना नाम, father's name, date of birth, वे सब correspondence address हो रहेगा, इस सब आपको fill करना है, और यहां पर qualification आपकी जो जो है, और professional qualification यहां पर आपको enter करनी है, तो यह जो form है, यह फिल करके आपको poster letter जो मैंन आपको बताया, उस पर आपको send करना हुआ, इनका official notification जो उपर है दोस्तों, तो उसका आप अच्छी तरह से यहां से read कर लें, और अपना आवेदन जो है, वो fill करके, इनका official जो poster letter से वहाँ पर send कर दें, ऐसे करके आप अपना जो आवेदन है, वो कर सकते आपको कैसे लगी, आप हमें वीडियो के comment box में comment करना और इस वीडियो को like और share करना नहीं बूलें, मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye